नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel focus power पे। तो आज की जो जॉब अपडेट है वो है एसएससी की तरफ से। तो एसएससी ने नोटिफिकेशन आउट कर दिया है जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का, जूनियर ट्रांसलेटर और सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर का नोटिफिकेशन आउट कर दिया है। कितनी वैकेंसीज है, कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, एग्जामिनेशन कब तक होने वाले हैं, सब कुछ डिस्कस करेंगे। फीस कितनी रहने वाली है, एलिजिबिलिटी क्या है और एग्जाम सेंटर्स कहाँ रहने वाले हैं। तो सबसे पहले आप ये देख पा रहे होंगे आज की डेट में नोटिफिकेशन आउट हुआ है बाईस आठ दो हज़ार तेईस। लास्ट डेट जो है इसकी सितंबर, बारह सितंबर तक आप इसके फॉर्म भर पाएंगे। और फीस की चार्ज, ऑनलाइन फीस पेमेंट का चार्ज भी बारह सितंबर तक ही है। और जो डेट ऑफ करेक्शन है फॉर्म करेक्शन का, वो तेरह सितंबर और चौदह सितंबर दो दिन का करेक्शन का टाइम दिया जाएगा। और एग्ज़ाम जो आपका सीबीटी है, सीबीटी पेपर फर्स्ट आपका अक्टूबर 2023 में शेड्यूल है टेंटेटिव। जो एग्जैक्ट डेट है वो आपको एसएससी के द्वारा नोटिस के थ्रू बता दी जाएगी। अब सैलरी देखते हैं कि सैलरी कितनी रहने वाली है। तो जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की लेवल सिक्स की सैलरी है पैंतीस चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक है। Same salary junior translation officer की है। सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर लेवल सेवन की सैलरी है जिसमें चवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक इनकी सैलरी रहती है। अब देखते हैं आगे क्या क्या है। तो ये आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे टेंटेटिव वैकेंसी कौन कौन से डिपार्टमेंट में, तो सभी वेरियस डिपार्टमेंट में कैटेगरी वाइज आप वैकेंसीज देख पा रहे होंगे कौन से डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज है। तो सभी electronics and information technology, science and technology, air air headquarter, CAG department में है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, सभी जो वेरियस सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट है, अच्छे खासे डिपार्टमेंट में आप कर सकते हैं। और इंडियन कोस्ट गार्ड में भी है, जल शक्ति मंत्रालय, तो ये आप देख सकते हैं। टोटल जो वैकेंसीज का काउंट है वो तीन सौ सात है। बाकी आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। नोटिफिकेशन आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करूंगा या फिर आप एसएससी की वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखते हैं जो एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली। बाकी जो नेशनल सिटीज़न होनी चाहिए आपकी, इंडियन होनी चाहिए, नेपाल और भूटान वाले कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब एज देखते हैं, जो मेन क्राइटेरिया, एज का काउंट जो होगा वो होगा एक अगस्त दो हज़ार तेईस को एक एज काउंट की जाएगी, अट्ठारह से तीस साल। तो ये जनरल कैंडिडेट की एज है अट्ठारह से तीस साल, एक अगस्त दो हज़ार तेईस को ये काउंट होगी। बाकी एस सी एस टी का पाँच साल की छूट, ओ बी सी तीन साल, पी डब्ल्यू डी दस साल, जो इस भी कैटेगरी से आप आते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और कौन कौन भर पाएंगे, तो दो आठ उन्नीस सौ तिरानवे जिनकी डेट ऑफ बर्थ है, यहाँ से लेकर एक आठ दो हज़ार पाँच वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये जनरल कैंडिडेट का क्राइटेरिया, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं एस सी एस टी का रिलैक्सेशन। आगे चल आगे जो मेन पॉइंट है, वो चेकआउट करते हैं कि क्या क्या इसमें रहने वाला है। बाकी सेंटर आपको बताइए, एसएससी के जो एग्ज़ाम, जो भी एग्ज़ाम होते हैं अक्रॉस इंडिया सेंटर रहता है, आपको नज़दीकी सेंटर आपको मिल जाएगा। अब देखते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। तो पोस्ट किसके लिए, junior Hindi translator, junior translator officer, इसके लिए क्या मांगा गया, master degree of recognise university in Hindi with English as compulsory और इलेक्टिव सब्जेक्ट और as the medium of examination at the degree level. तो क्या जो मास्टर डिग्री है आपकी, वो आपकी हिंदी और इंग्लिश यानी कि दोनों होनी चाहिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों सब्जेक्ट से होनी चाहिए, तब आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अगर वो नहीं है तो master degree of recognise university Hindi with English as a compulsory और elective subject as the medium of examination. तो यही आपको बेसिकली दिया गया है। तो काफ़ी ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आपके पास डिप्लोमा है तब भी, मास्टर्स नहीं है, डिप्लोमा है आपके पास, तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं अगर ट्रांसलेशन का आपके पास डिप्लोमा है। ये आप देख पा रहे होंगे डिप्लोमा, रिकॉग्नाइज डिप्लोमा और certificate course in translation from Hindi to English and vice versa और टू ईयर ऑफ एक्सपीरियंस। तो जिसके पास ट्रांसलेशन का डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट कोर्स भी किया है आपने, आपको दो ही साल का एक्सपीरियंस है, तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के लिए और जूनियर ट्रांसलेटर के लिए। बाकी सीनियर ट्रांसलेटर के लिए आपको मास्टर डिग्री मांगी गई है हिंदी इंग्लिश के साथ विद, तो सेम क्राइटेरिया है। और जो इसमें डिप्लोमा और सर्टिफिकेट वाला है, इसमें आपको सीनियर ट्रांसलेशन के लिए थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है किसी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट ऑफिस में या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडरटेकिंग वाला कोई ऑफिस है, वहाँ पे अगर आपने थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तब आप सीनियर के लिए, सीनियर ट्रांसलेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपको बता चुका हूँ कि सीनियर और जूनियर के लिए क्या है सिलेक्शन प्रोसेस, और जो एप्लीकेशन फॉर्म का प्रोसेस है वो ऑनलाइन ही होता है, एसएससी का जो भी होता है। तो और एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। बारह सितंबर तक लास्ट डेट है, तब तक आप अप्लाई कर पाएंगे। ये आप देख पा रहे होंगे रात को ग्यारह बजे तक अप्लाई कर सकते हैं। और फीस पेमेंट भी सेम डेट है। करेक्शन विंडो आपको बता दी है, तेरह और चौदह नौ चौदह सितंबर को करेक्शन विंडो रहने वाली है। एग्जामिनेशन सेंटर आप अपने रीजन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं और फॉर्म भरने से पहले एक बार नोटिफिकेशन को ज़रूर रीड करें। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, तो एग्जामिनेशन किस बेस पे होने वाला है, तो पेपर फर्स्ट होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का और पेपर सेकंड होगा डिस्क्रिप्टिव टाइप का। तो जो पेपर फर्स्ट है वो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसमें जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे, सौ होने वाले हैं, सौ मार्क्स के क्वेश्चन होने वाले हैं और दो घंटे का ये पेपर होने वाला है। बाकी जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनके लिए दो घंटे चालीस मिनट का टाइम दिया जाता है। और डिस्क्रिप्टिव पेपर भी ट्रांसलेशन होगा उसका, एस से एस से ट्रांसलेशन होगा, तो दो सौ मार्क्स का ये भी होने वाला है, इसका भी सेम टाइम है दो घंटे के लिए। तो दो दो पेपर होने वाला है, ऑब्जेक्टिव टाइप और नेगेटिव मार्किंग रहेगी जीरो पॉइंट टू फाइव की। और एग्जामिनेशन का जो फीस है वो आपको बताइए एसएससी का जो होता है हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस होता है और बाकी जो एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट के लिए उनके लिए कोई फ़ीस नहीं होता। और सिलेबस आप ये देख पा रहे होंगे पेपर फर्स्ट का और पेपर सेकंड का, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये थी आज की अपडेट। आई होप आपको अपडेट अच्छी लगेगी। इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।